छिंदवाड़ा शहर और परासिया तहसील के कोयलांचल क्षेत्र अम्बाड़ा में मां हिंगलाज का मंदिर है। हिंगलाज माता के पूरी दुनिया में मात्र दो ही मंदिर है। एक मंदिर पाकिस्तान के बलूचिस्तान में है और दूसरा छिंदवाड़ा जिले के अम्बाड़ा क्षेत्र में है। भक्तों का विश्वास है कि मां के दरबार में लगाई गई हर अर्जी पूरी होती है। हिंगलाज मंदिर की ख्याति दूर दूर तक फैली है। यह मान्यता है कि जो माता के दर्शन कर लेता है उसे कष्ट नहीं भुगतना पड़ता। प्रतिदिन बड़ी संख्या में भक्त मां के दर्शन के लिए पहुंचते हैं। हिंदू नववर्ष और नवरात्रि में यहाँ बड़ा आयोजन होता है और लोगों का हुजूम दिखाई देता है। माँ हिंगलाज माता की बहुत ही खूबसूरत मूर्ति देखने के लिए मिलती है। मंदिर में माँ हिंगलाज की सुंदर स्वयंभू प्रतिमा के दर्शन होते हैं। हिंगलाज माँ के मंदिर में चारों ओर आईने लगे हैं, जिससे हर ओर माता रानी के दर्शन होते हैं, जो मंदिर की खूबसूरती अधिक बढ़ा देता है। माँ हिंगलाज भक्तों की समस्त मनोकामनाएं पूरी करती है। जो भी भक्त सच्चे मन से पूरे विश्वास के साथ मनोकामना मांगता है, उसे अवश्य पूरा करती है। लगभग सन 1960 के आसपास की बात है। खदान के अंग्रेज मालिक ने माता रानी की प्रतिमा को हटाने का बहुत ही प्रयास किया, पर मजदूरों की तमाम कोशिशों के बाद भी मूर्ति हिली तक नहीं। रात्रि में जब अंग्रेज वहां सो रहा था, तब मां हिंगलाज ने उसे सपने में आकर प्रतिमा को न हटाने के लिए आदेशित किया, लेकिन उसने मां हिंगलाज की ही बात नहीं मानी। अगले दिन फिर उसने माता रानी की प्रतिमा को हटाने का आदेश दिया और माइंस के अंदर घूमने चला गया। उसके आदेश पर मजदूर प्रतिमा हटाने का प्रयास कर रहे थे। उसी समय माइंस में एक घटी घटना में उस अंग्रेज की मृत्यु हो गई। माता की शक्ति और चमत्कार को देखकर मजदूरों ने मूर्ति को हटाने का काम रोक दिया, परंतु उस रात वहां पर विस्फोट हुआ और प्रतिमा अदृश्य हो गई। कुछ समय बाद माता रानी की प्रतिमा जंगल में एक इमली के पेड़ के नीचे प्रकट हो गई। उसी स्थान पर भक्तों ने माता के मंदिर का निर्माण किया है, जो आज हिंगलाज मंदिर के नाम से जाना जाता है। बाइट।
जय माता दी, जय माँ हिंगलाज। महामाई माँ हिंगलाज का जो मंदिर है, विश्व में दो ही जगह है। एक कराची पाकिस्तान में महामाई का शक्तिपीठ है, दूसरा भारत में छिंदवाड़ा ज़िले के मोहन कॉलरी ग्राम अम्बाड़ा में माँ का यह शक्तिपीठ स्थित है। यहाँ पर दूर दूर से श्रद्धालु आते हैं। जो भी श्रद्धालु एक बार आता है, जो भी मनोकामना माँ के सामने करता है, उस श्रद्धालु की मनोकामना माँ बहुत जल्दी पूर्ण करती है। यहाँ पर शरदीय नवरात्र में कम से कम पच्चीस सौ इक्यावन कलश प्रज्वलित हो जाते हैं, उससे ऊपर भी हो जाते हैं।
मेरी ऐसी मनोकामना थी कि मेरा बेटा जब मुझे नौ महीने का गर्भ में था तो मेरी यही मनोकामना थी कि मेरा बेटा अच्छा हो, स्वस्थ हो, माता रानी का हमेशा उस पर आशीर्वाद बना रहे, इसलिए मैं माता रानी के दरबार में उसे लेके आई हूँ।
INBCN News के लिए छिंदवाड़ा से शेखर राजपूत की रिपोर्ट।